अगर आप भी 15 मिनट में इंस्टेंट Glow और पिंकी स्किन पाना चाहते हो तो वीडियो को ध्यान से देखिए। आपकी स्किन चाहे कितनी भी रूखी सूखी सी हो, बेजान सी हो, डल हो, मुरझाई हुई सी हो, ये Face Pack आपके स्किन के अंदर नई जान भर देगा, आपकी Dry Skin को मॉइस्चराइज करेगा, आपकी स्किन एकदम से खिलखिलाने लग जाएगी। हाय एवरीवन, आपका आपके अपने channel beauty with nature by Sunita Saini में बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हो आप सब लोग? I hope आप सब लोग खुश होंगे। तो इस Face Pack को हम कैसे बनाएंगे, कैसे लगाएंगे, हफ्ते में कितनी बार लगाएंगे, कितनी देर लगा कर रखेंगे, इसके बारे में बात कर लेते हैं हम अपनी वीडियो में।
सबसे पहले मैं अपने फेस को क्लीन करूंगी। अपने फेस को क्लीन करने के लिए मैंने गुलाब जल लिया है। गर्मियों में गुलाब जल बहुत ही अच्छा होता है क्योंकि ये हमारी स्किन को ठंडक देता है, हमारी स्किन से गंदगी को निकालता है और इसके साथ साथ ये हमारी स्किन को चमकदार बनाता है। Face Pack लगाने से पहले अपने फेस को क्लीन करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि फेस के ऊपर धूल मिट्टी हो सकती है या मेकअप लगा हो सकता है। अगर हमने ऐसे ही अपने फेस के ऊपर अपना Face Pack लगाया तो Face Pack फ़ायदा देने की बजाय नुकसान करेगा। हमारे चेहरे के ऊपर एक्ने मुहासे आ सकते हैं, ब्लैक हेड्स वाइट हेड्स हो सकते हैं। देखिए मैंने भी अपने फेस को क्लीन कर लिया है। अब हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट प्रोसेस Face Pack की तरफ। Face Pack बनाने के लिए सबसे पहले हम लेंगे दो चम्मच चुकंदर का रस यानी कि बीट रूट का रस। मैंने चुकंदर को कद्दूकस कर लिया है। अब मैं छलनी की हेल्प से इसके रस को अलग कर लूँगी। देखिए मेरा रस ये दो चम्मच के करीब मुझे मिल गया है। इसमें विटामिन सी होने के कारण ये हमारे चेहरे के दाग धब्बों को भी लाइट करने में हमारी बहुत हेल्प करता है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी एक चम्मच आलू का पल्प। आलू का पल्प भी हमारे चेहरे से दाग धब्बों को दूर करता है। अगर डार्क सर्कल हैं तो उनको भी लाइट करता है और इसके साथ साथ झुर्रियों और फाइन लाइंस को भी डिले करने के लिए ये काफ़ी अच्छा होता है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी आधा चम्मच नींबू का रस। अगर आपको नींबू का रस सूट नहीं करता तो आप इसकी जगह आधा चम्मच टमाटर का रस ऐड कर लीजिए। अगर आप नींबू का रस ऐड करोगे, नींबू के रस में भी भरपूर मात्रा में विटामिन सी होता है जो हमारे रंग को साफ़ करने के लिए, हमारे चेहरे के कालेपन को दूर करने के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक चम्मच हनी यानी कि शहद। ये ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहो तो डाल सकते हो, अगर आप स्किप करना चाहो तो आप इसको स्किप भी कर सकते हो। लेकिन अगर आप इसको डालोगे तो ये हमारी स्किन को नेचुरल तरीके से मॉइस्चराइज़ करेगा, हमारी स्किन को बहुत ही सॉफ्टली एक्सफोलिएट करके हमारे चेहरे के ऊपर Glow लाएगा।
अब इन सभी चीज़ों को बांधने के लिए मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक चम्मच गेहूं का आटा। ये वो आटा है जिससे हम चपातियाँ बनाते हैं। अगर आपको गेहूं का आटा सूट नहीं करता या आप इसको ऐड नहीं करना चाहते तो आप इसकी जगह बेसन का इस्तेमाल कर लीजिए। बेसन भी हमारी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। अब हमने इन सभी इंग्रेडिएंट को अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है और इसको अपने पूरे चेहरे और गर्दन के ऊपर हम लगा लेंगे। इस Face Pack को आप नहाने से पंद्रह मिनट पहले लगा लीजिए। आप जब इसको वॉश करोगे, इसका रिज़ल्ट देख के आप बहुत ही ज़्यादा खुश होने वाले हो, क्योंकि इसका रिज़ल्ट ही बहुत अच्छा है। ये Face Pack चेहरे के ऊपर Glow लाएगा, पिंकिश लुक लाएगा। इसके साथ साथ ये हमारे चेहरे के ऊपर कोलेजन को बढ़ाने में भी हमारी हेल्प करेगा। कोलेजन एक तरह का प्रोटीन होता है जो हमारी स्किन के लिए बहुत ज़रूरी होता है। अगर हमारे चेहरे के ऊपर कोलेजन की कमी हो जाती है तो हमारे चेहरे के ऊपर रिंकल्स और फाइनलेस बहुत ही जल्दी आने लग जाती है। चुकंदर कोलेजन को बढ़ाने के लिए बहुत ही अच्छा होता है। आप इसको खाओ भी और इसको लगाओ भी। आप इस Face Pack को हफ्ते में तीन बार लगाइए, चार बार लगाइए, कोई दिक्कत नहीं है। आप इस Face Pack को दस मिनट लगा के रखिए, पंद्रह मिनट लगा कर रखिए, कोई दिक्कत नहीं आएगी, क्योंकि ये Face Pack ड्राई होगा ही नहीं। ये Face Pack इसलिए ड्राई नहीं होगा क्योंकि मैंने इसमें आलू के पल्प का इस्तेमाल किया है। अगर मैं इसमें आलू के रस का इस्तेमाल करती तो ये Face Pack 10 से 15 मिनट में बहुत ईजीली ड्राई हो जाता है। आलू के पल्प की वजह से ये Face Pack कम से कम आधे घंटे तक भी ड्राई नहीं होगा। ये Face Pack ड्राई नहीं होगा, इसलिए मैं इसको अपनी आंखों के नीचे भी लगा रही हूँ। Face Pack लगाने के साथ साथ नाइट स्किन केयर भी बहुत ज़रूरी है। रात को जब आप सोते हो अपने चेहरे को वॉश करके अपनी स्किन के ऊपर विटामिन सी, विटामिन ई या कोई एंटी एजिंग क्रीम लगाकर ज़रूर सोएं, क्योंकि जब हम रात में सोते हैं तो हमारी स्किन के डैमेज सेल्स अपने आप रिपेयर होते हैं। इसलिए अगर हम अपने चेहरे के ऊपर कोई क्रीम लगा के सोएंगे तो ये रिपेयरिंग सिस्टम दोगुना हो जाएगा और हमारी स्किन ज़्यादा हेल्दी और यूथफुल दिखाई देगी। वैसे तो फ्रेंड्स, इस Face Pack को बनाने के लिए सारे इंग्रेडिएंट बिल्कुल नेचुरल हैं, लेकिन फिर भी अगर आपको इसमें से कोई चीज़ सूट नहीं करती तो प्लीज़ उसको स्किप कर दें या पैच टेस्ट करके देखें, उसके बाद ही Face Pack का इस्तेमाल करें। ठीक है जी, देखिए मेरा Face Pack लग चुका है। अब मैं आपको मिलती हूँ पंद्रह मिनट के बाद। देखिए Face Pack को लगे पंद्रह मिनट हो चुके हैं। अब मैं अपने चेहरे को साफ़ करके दिखाती हूँ और आपको दिखाती हूँ इसका रिज़ल्ट। देखिए अब मैं अपने चेहरे को वॉश करके आती हूँ और आपको दिखाती हूँ इसका फाइनल रिज़ल्ट।
देखिए फेस वॉश करने के बाद आप रिज़ल्ट देख सकते हो, बहुत ही अमेजिंग रिज़ल्ट आया है। आप भी ज़रूर इस Face Pack को ट्राई करके देखिए और अपने एक्सपीरियंस, अपना रिज़ल्ट मेरे साथ शेयर ज़रूर कीजिए। अब टाइम है अपनी स्किन को मॉइस्चराइज़ करने का। मैं अपनी स्किन को मॉइस्चराइज़ करने के लिए अपना बनाया कुकुम्बर मॉइस्चराइज़र का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप चाहे ये वाला मॉइस्चराइज़र लगा लीजिए या अपना कोई भी मनपसंद मॉइस्चराइज़र लगाएं, लेकिन फेस वॉश करने के बाद अपनी स्किन को मॉइस्चराइज ज़रूर करें। तो आप भी इस प्यारे से अमेजिंग से Face Pack को बनाएं और अपनी स्किन के ऊपर इंस्टेंट Glow और पिंकिश लुक पाएँ। तो फिर मिलेंगे हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।